नींबू और मिर्ची को बुरी नज़र से बचाने के लिए उपयोग करने का प्रचलन काफ़ी पुराना है और यह ज्योतिष शास्त्र में भी महत्वपूर्ण माना जाता है। नींबू का नाम विष्णुफल है और मिर्ची को नज़र तोड़ने वाली शक्ति के रूप में माना जाता है, इसलिए इन्हें बचाव का प्रतीक माना जाता है, जो अशुभता और बुरी नज़र को दूर करता है। यह एक प्राकृतिक उपाय है जिसका उपयोग लोग आमतौर पर सुरक्षा और समृद्धि के लिए करते हैं। नींबू को टोटकों और उपायों में उपयोग करने का प्रचलित तरीका है। यहाँ कुछ नींबू से जुड़े चमत्कारी टोटके दिए गए हैं। बिजनेस या कार्य में सफलता प्राप्त करने के लिए यह एक अनूठा टोटका है जिसमें नींबू का उपयोग बिजनेस या कार्य में सफलता प्राप्त करने के लिए किया जाता है। ये टोटका आपके द्वारा बताए गए तरीके के अनुसार किया जा सकता है। एक नींबू लें और उसे शनिवार के दिन अपने दुकान या ऑफिस की चारों दीवारों पर स्पर्श करें। ध्यान दें कि आपके द्वारा स्पर्शित किए गए चारों दीवारों को यह नींबू टुकड़े से चार भागों में काट दें। इसके बाद चारों दिशाओं में एक एक टुकड़ा नींबू फेंक दें। किस्मत में सुधार और सफलता। नींबू का उपयोग किस्मत में सुधार और सफलता प्राप्त करने के लिए किया जाता है। नींबू का टुकड़ा उतारने के बाद आपको उसे दो टुकड़ों में काटना है और फिर उन टुकड़ों को विभिन्न दिशाओं में फेंकना है। आपको एक नींबू लेना है और उसे अपने सिर के ऊपर सात बार उतारना है। फिर उसे दो टुकड़ों में काटें, जहां बाएं हाथ का टुकड़ा दाईं तरफ और दाएं हाथ का टुकड़ा बाईं तरफ फेंक दें। नजर उतारने के लिए नींबू और मिर्ची को बुरी नजर से बचाने के लिए वास्तुशास्त्र में उपयोग किया जाता है। इसे घर, ऑफिस या दुकान के बाहर टांगने से नजर दूर होती है और व्यक्ति की सुरक्षा और सुख शांति में मदद मिलती है। आपको एक नींबू और एक मिर्ची लेनी होगी। इसके बाद आपको नींबू और मिर्ची को एक धागे या तार के साथ बांधना होगा ताकि आप उन्हें आसानी से टांग सकें। अब आप इसे अपने घर, ऑफिस या दुकान के बाहर के दरवाजे, छत या वाहन पर टांग सकते हैं।